C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का सातवां सबक।
सबक नंबर सात, Zarron को भी Insaan बना दो। नज़्म निगार सीमाब अकबराबादी। सफ़ा नंबर उनतालीस।
ऐ अहले वतन, जाने वतन बन के दिखा दो, तुम खाक के Zarron को भी Insaan बना दो। Insaan वो है इल्म की जिसमें हो तजल्ली, हैवां को भी, हैवां को कभी इल्म मिला हो तो बता दो। खुद भी पढ़ो, खुद भी पढ़ो बनने के लिए आलिमों कामिल, अनपढ़ कोई मिल जाए तो उसको भी पढ़ा दो। हो इल्म तो फिर क्या नहीं इम्कान में तुम्हारे, तुम चाहो तो जंगल को भी गुलजार बना दो। कांटों को जिहालत के अलग काट के फेंको, तुम इल्म के फूलों से नया बाग खिला दो। है मुल्क में तफरीक जिहालत के सबब से, तुम इल्म की कुव्वत से ये झगड़ा ही मिटा दो। बेइल्म का जीना भी है एक किस्म का मरना, जैसे तने बेरूह जला दो के दबा दो।
सफ़ा नंबर चालीस।
मानी याद कीजिए।
अहले वतन,
वतन के लोग,
तजल्ली,
रोशनी,
कामिल,
ऐसा शख्स जो किसी इल्म या हुनर को पूरी तरह जानता हो, किसी फन में कमाल रखता हो।
इम्कान में होना,
बस में होना, काबू में होना।
गुलजार,
बाग,
तफरीक,
फर्क करना, फूट डालना।
क़ुव्वत,
ताकत, जिस्म,
तन, बावक़ार।
इज्जत वाला।
सोचिए और बताइए।
एक, वतन के लोग जाने वतन कैसे बन सकते हैं?
दो, शायर के नज़दीक Insaan और हैवान में क्या फ़र्क है?
तीन, इल्म हासिल करके क्या-क्या काम किए जा सकते हैं?
चार, कांटों और फूलों से शायर का क्या मतलब है?
पांच, जिहालत की वजह से मुल्क को क्या नुकसान होता है?
छः, इल्म की क़ुव्वत मुल्क की तामीर व तरक्की में कैसे मददगार साबित हो सकती है?
सात, आखिरी शेर में शायर क्या कहना चाहता है?
सफ़ा नंबर इकतालीस।
मिसरे मुकम्मल कीजिए।
Insaan वो है इल्म की जिसमें हो खाली जगह।
हो इल्म तो फिर क्या नहीं, खाली जगह में तुम्हारे।
है मुल्क में खाली जगह। जिहालत के सबब से
तुम इल्म की खाली जगह से ये झगड़ा ही मिटा दो।
खाली जगह का जीना भी है एक किस्म का मरना।
दिए हुए मिसरों को तरतीब से लिखिए।
हैवां को कभी इल्म मिला हो तो बता दो।
अनपढ़ कोई मिल जाए तो उसको भी पढ़ा दो।
Insaan वो है इल्म की जिसमें हो तजल्ली।
खुद भी पढ़ो बनने के लिए आलिम कामिल।
तुम इल्म की कुव्वत से ये झगड़ा ही मिटा दो।
जैसे तने बेरूह जला दो के दबा दो।
है मुल्क में तफरीक जिहालत के सबब से।
बेइल्म का जीना भी है एक किस्म का मरना।
इन लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए।
Insaan,
आलिम,
फूल,
जीना।
अनपढ़।
सफ़ा नंबर बयालीस।
यहाँ दिए हुए अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
इल्म,
तजल्ली,
गुलजार,
तफरीक,
कुव्वत।
पढ़िए,
इस नज़्म को बुलंद आवाज़ से पढ़िए।
याद कीजिए,
इस नज़्म को ज़ुबानी याद कीजिए।
गौर करने की बात।
पढ़ने लिखने और इल्म हासिल करने से Insaan को इज़्ज़त मिलती है।
मुल्क में फैली हुई बुराइयों की जड़ जिहालत है।
जिहालत को दूर करना और अनपढ़ लोगों को पढ़ाना हमारा फ़र्ज़ है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का सातवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक आठ आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.